वाड़ी अमरावती राजमार्ग पर सालों से अवैध पार्किंग का जाल बिछा है। कई बार पार्किंग को हटाया जाता है, फिर जैसे तैसे हो जाती थी। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार के आदेश पर एमआईडीसी यातायात विभाग के पीआई सुनील गांगुर्डे की टीम ने मंगलवार को अमरावती राजमार्ग स्थित होंडा शोरूम की गाड़ियों पर कार्रवाई की। कार्रवाई के दौरान प्रभारी पीआई अमित डोलसे मौजूद थे।
वाड़ी शहर में अवैध पार्किंग के कारण नागरिकों को परेशानी का सामना उठाना पड़ता है, वहीं दुर्घटनाओं का शिकार भी होना पड़ता है। ऐसे में शहर को अधिकृत पार्किंग की जगह देने की मांग शिवसेना तालुका प्रमुख संजय अनासने ने की है। यातायात पीआई सुनील गांगुर्डे लगातार अवैध पार्किंग, सड़कों किनारे अवैध अतिक्रमण पर कार्रवाई कर रहे हैं। कार के शोरूम में आने वाले कर्मचारियों के टू व्हीलर की पार्किंग भी अमरावती राजमार्ग किनारे ही लगी है। इस पर भी यातायात पुलिस कार्रवाई करने की जानकारी पीआई सुनील गांगुर्डे ने दी। अब वाड़ी के अवैध पार्किंग की खैर नहीं, कार्रवाई की पहली अवैध पार्किंग को हटाने की चेतावनी पीआई सुनील गांगुर्डे ने दी। अवैध पार्किंग कार्रवाई दौरान एसआई सुनील बघेल, एचसी मंगेश करडे, विलास कोकाटे, सलीम सैयद, मनोज रोकड़े, दीपेंद्र कामलेकर, नितेश अगासे ने कार्रवाई को अंजाम दिया। 40 साल से बसे मिनी गाड़ियों का टेंपो स्टैंड को नहीं हटाने की मांग एकता टेंपो यूनियन ने की है। बताया गया कि वाड़ी में किसी को भी तकलीफ नहीं है, बीते 40 साल से यहीं से गाड़ियां चलाते हैं। अब पुलिस के बार बार कार्रवाई के कारण टेंपो चालक मालक परेशान हुए हैं। व्यवसाय कम और पुलिस को चालान देना पड़ रहा है। यहाँ से व्यवसाय करने वाले करीब 5000 परिवार का पेट पलता है। ऐसे में इन्हें हटाया गया तो 5000 परिवार पर भूखे मरने की नौबत आएगी। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार को टेंपो चालक मालक ने निवेदन देकर टेंपो की पार्किंग को अधिकृत करने की मांग की है। इस संदर्भ में मंत्री सुनील केदार, सांसद कृपाल तुमाने को ज्ञापन सौंपा है। शिवसेना के तालुका प्रमुख संजय अनासने, संतोष केचे, कांग्रेस के तालुका अध्यक्ष प्रकाश कोकाटे, एकता टेंपो यूनियन के अध्यक्ष अनिल अनासने, रमेश भेंडारकर, सिद्धार्थ चौरे, शशिकांत बालपांडे, सुनील बिड़वाइक, दिलीप चोपड़े, कैलाश अडेले, शंकर ढोरे, वंदु घाटोले, विष्णु उके, प्रताप चोखांद्रे, विश्वजीत मेश्राम, सोनू हटवार के साथ टेंपो एकता यूनियन के चालक मालकों ने मांग की। वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।